हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel AtoZ Works.
Transformer के मुख्य रूप से दो भाग होते हैं, कोर, वाइंडिंग। लेकिन सुरक्षा की दृष्टि से ट्रांसफार्मर के और भी भाग होते हैं जैसे Buchholz relay, conservator tank, insulating material, breather, explosive vent, bushing, जिनको हम आगे विस्तार से जानेंगे। कोर ट्रांसफार्मर का वह भाग होता है जिस पर वाइंडिंग को चढ़ाया जाता है। इसका मुख्य कार्य वाइंडिंग में उत्पन्न हुए चुंबकीय फ्लक्स को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में जाने के लिए रास्ता तैयार करना होता है। कोर में होने वाले एडी करंट तथा हिस्टेरिसिस लॉस को कम करने के लिए कोर के निर्माण हेतु ऐसे पदार्थ का चयन किया जाता है जिसकी रिलक्टेंस बहुत कम होता है। इसके लिए सॉफ्ट आयरन का उपयोग किया जाता है। वाइंडिंग ट्रांसफार्मर का वह भाग होता है जो विद्युत ऊर्जा को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में स्थानांतरित करने का कार्य करता है। वाइंडिंग मुख्य रूप से कॉपर के बहुत सारे तार को आपस में मिलाकर तैयार किया जाता है। किसी ट्रांसफार्मर में उपयोग होने वाले वाइंडिंग की प्रवृत्ति ट्रांसफार्मर के इनपुट आउटपुट या ट्रांसफार्मर के प्रकार पर निर्भर करता है। कंजर्वेटर एक बेलनाकार आकृति का एक टैंक होता है जो ट्रांसफार्मर के बॉडी के साथ ऊपरी भाग से जुड़ा होता है। ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर का मुख्य कार्य आयल के लिए अतिरिक्त जगह उपलब्ध कराना होता है। यह ट्रांसफार्मर के आंतरिक भाग से पाइप द्वारा जुड़ा हुआ होता है। यह ट्रांसफार्मर के साथ ऐसे जुड़ा हुआ होता है कि इसके आधे भाग में ही ट्रांसफार्मर आयल होता है। अधिक लोड होने से वाइंडिंग से ज़्यादा मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है, तब आयल का आयतन बढ़ने लगता है। उसी दशा में आयल का बढ़ा हुआ भाग कंजर्वेटर में आकर इकट्ठा होता है। जब ट्रांसफार्मर ठंडा होता तब यहाँ इकट्ठा हुआ आयल पुनः ट्रांसफार्मर में आ जाता है। जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि यह एक रिले है, यानी कि ये एक प्रोटेक्शन डिवाइस है। इसकी खोज मैक्स बखहोल्ट्स ने सन 1921 में की थी, इसलिए इसका नाम बखहोल्ट्स रिले पड़ा है। बुकोल्ज रिले को और भी नामों से जाना जाता है जैसे one pre fault relay, two gas actuated relay. यह रिले गैस एक्चुएटेड यानी गैस सक्रिय रिले है। इसका उपयोग सिर्फ आयल टाइप ट्रांसफार्मर में किया जाता है। यह रिले ट्रांसफार्मर को सभी तरह के अंदरूनी फॉल्ट से बचाती है। जब ट्रांसफार्मर में धीरे धीरे से फॉल्ट उत्पन्न हो रहा होता है तब बखहोल्ट्स रिले अलार्म देती है और साथ ही जब कोई बड़ा फॉल्ट हो जाए तो ट्रांसफार्मर की सप्लाई को बंद यानी ट्रिप करने का काम भी करती है। आमतौर पे बखहोल्ट्स रिले को 500 केवीए से ज़्यादा रेटिंग वाले ट्रांसफार्मर पे ही लगाया जाता है। बखहोल्ट्स रिले को ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर टैंक और मेन टैंक के बीच में लगाया जाता है।
इंसुलेटिंग मटेरियल जैसे पेपर, कार्डबोर्ड आदि का उपयोग ट्रांसफार्मर के प्राइमरी तथा सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ साथ ट्रांसफार्मर कोर अलग करने के लिए किया जाता है। चूँकि ट्रांसफार्मर में उच्च गुणवत्ता वाले तांबे के तार का प्रयोग किया जाता है, जिससे कम मात्रा में तांबे के तार की जरूरत पड़ती है, जिससे वाइंडिंग का आयतन बहुत कम होता है। कम आयतन वाले वाइंडिंग को जब कसा जाता है तब यह मुड़ जाता है। वाइंडिंग को मुड़ने से बचाने के लिए इसके अगल बगल में इंसुलेटिंग मटेरियल का प्रयोग किया जाता है। ब्रीथर ट्रांसफार्मर में नाक की तरह कार्य करता है। यह एक छोटा सा बेलनाकार आकार का बॉक्स होता है जिसमें सिलिका जेल नाम का एक पदार्थ भरा हुआ रहता है। इसका मुख्य कार्य ट्रांसफार्मर में प्रवाहित होने वाली हवा को नामीमुक्त करना होता है। इसमें रखा हुआ सिलिका जेल हवा में मौजूद वाष्प कण को सोख लेता है। यदि हवा में मौजूद वाष्प के कण को प्रवाहित होने से रोका नहीं गया तो यह आयल से रासायनिक अभिक्रिया कर इंसुलेशन से संबंधित समस्या उत्पन्न कर सकता है। जैसे नाम से ही ज्ञात होता है कि यह एक्सप्लोड होने वाला वेंट होता है। एक्सप्लोसिव वेंट ट्रांसफार्मर के आंतरिक भाग से जुड़ा एक कमजोर कड़ी होता है जो कि एक पाइप के माध्यम से ट्रांसफार्मर के ऊपरी भाग में लगा रहता है। जब ट्रांसफार्मर के आंतरिक भाग में किसी फॉल्ट के कारण बहुत ही ज़्यादा मात्रा में गैस बन जाती है और बुक्लोज रिले कार्य नहीं करता है और ट्रांसफार्मर फटने को होता, उसी वक्त यह वेंट खुल जाता है, जिससे ट्रांसफार्मर फटने से बच जाता है। ट्रांसफार्मर रेडिएटर का मुख्य काम ट्रांसफार्मर आयल के तापमान को कम करना होता है, क्योंकि जब भी ट्रांसफार्मर को लोड से कनेक्ट किया जाता है तो इस आयल का तापमान बढ़ जाता है। तापमान के बढ़ जाने से से ट्रांसफार्मर आयल का आयतन भी बढ़ जाता है। अब इस आयतन के बढ़ने के कारण इसको जिस टैंक में रखा जाता है। Power Transformer की बुशिंग एक प्रकार का चीनी मिट्टी या एबोनाइट पोस्ट इंसुलेटर है जो ट्रांसफार्मर टैंक के ऊपर या किनारे पर लगाया जाता है, जिसके माध्यम से बाहरी सर्किट से कनेक्शन किया जाता है।
फ्रेंड्स, आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।